देख रहे हैं बाते कर रहे हैं चर्चा कर रहे हैं सब कुछ लेकिन वहाँ पर ये स्पेशल कारिकरम भाशन देने के लिए आये मोहन भागवत जी उनके इस भाशन को सुन करके जो लोग आडिटोरियम में थे उनके उपर क्या प्रतिक्रिया थी उनका क्या कहना था ये जरा बताईए और अपने विचारों को भी रखिए देखिए ये समय था एक कुस्तक के विमोचन का जो खौजा इफ्तिखार एहमद साब में लिखी है और उस किताब के विमोचन को खुद सुविकारा था मौहन भागवत जी ने कि मैं इसका विमोचन करूँगा जबकि ये अप जहां तक मुझे मालूम है संग किसी भी किताब का इस तरह विमोचन नहीं करता है तो ये पहला अपसर था जब मौहन भागवत जी ने किसी प्युस्तक का विमोचन किया जहां तक सवाल उस कारिकरम का है और मौन भागवत जी की उस भाशन का है जो बहुत चर्चा में हैं तो मैं चुकि वहाँ उपस्तित था और कारिकरम इस लिहाद से बड़ा इंपॉर्डेंट था कि पहली बार संग ने अपनी लाइन से हट करके और कुछ बातें महां साजा की और ये उमीद जताई कि आब सेतू का काम होगा उन्दु मुस्लिम एकता के दर्मियान लेकिन मेरा ये मानना है कि एक तरफ संग की अपनी विचारदारा है और जब भी संग बात करता है वो सब को जोडने, सबकी उन्नती, सबकी तरक्ती, सबको साथ लेने की बात करता है लेकिन उसके जो दूसरे संगडन है वो ठीक उसके विपरीत काम करते हैं लेकिन संग ने कभी भी उन पर अंकुष लगाने की बात नहीं की कभी संग ने ये नहीं कहा कि हम अमुक समस्या को लेकर के हमारा ये विचार है वो अपनी बात कहते रहते और जिन लोगों को जो काम करना होता वो अपना काम करते रहते पहली बार संक्रमुप में मौब लिंचिंग को लेकर के फिक्र जताई और ये कहा कि जो गुनेगार हैं उन्हें सजा मिलनी चाहिए लेकिन ना सिर्फ माला पिना कर उनका आदर सत्कार किया बलके उसके बात से अब तक भी कितने ही इस तरह के मामले हो चुके हैं मगर किसी भी सते पर उसको रोकने के लिए कभी बात नहीं की गई तो ये पहला मौका था जब सरसंग चालक ने इस मुद्दे को उठाया उन्होंने एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है जहां तक मैं समस्का हूँ और वो उनके अपने विचारधारा का हिस्सा भी है कि जो भी भारत में रहते हैं वो सब हिंदू हैं और सबका डिये ने एक है तो इसमें हिंदू मुसल्मान का कोई सवाल ही नहीं होता लेकिन जब हिंदू मुसल्मान का कोई सवाल नहीं होता तो फिर ये सवाल कहां से आता है कि नागरिकता दिखाएं और ये बताएं मुसल्मान कि वो यहां के नागरिक हैं ये बहुत ही जिनको मेरे ख्याल है कि संग को अपने यहां भी और अपने जो उसके साथ जुड़े वे दूसरे संग गड़ेने उनमें भी इस विचार को इस्तापित करना होगा यदि वे ऐसा करते हैं तो ये भारत के भविश्य के लिए शायद बहुत अच्छा हो सकता है और सभी लोग य जानती हो यही तो जगड़ा है तो अब इस जगड़े को निप्टाने के लिए एक तरफ श्यामा परसाथ मुखरदी ने कहा कि गली गली जब तक संगर्श नहीं होगा तब तक इस मसले का हल नहीं होगा दूसरी तरफ डायलॉग की हम लोग बात कर रहे हैं कि मुसल्मानों के साथ डायलॉग होना चाहिए बात होनी चाहिए यह एक अच्छी चीज़ है कि डायलॉग होना चाहिए लेकिन डायलॉग की कुछ सीमाएं भी हैं अगर डायलॉग विदाउट रहनी मीनिंग होता है तो उसका कोई फाइदा नहीं है एक तरफ आप कहते हैं कि सबकी आस्त हो रहा है राम के नाम पर पूरी फॉलिटिक्स हो रही है और उस फॉलिटिक्स को रोपने के लिए ना सिर्थ आप कुछ नहीं करते बलकि जब उसका शिलानियास होता है तो आप वहां उपस्रिब भी होते हैं तो यह जो कंट्रडिक्शन है विचारधारा में कहने में और जो तो अमली तो और सामने चीज़ा आती है उन में इस कंट्रडिक्शन को कहीं ने कहीं मेरा ख्याल है कि दूर करना चाहिए यदि ऐसा संग ने सोचा है और वो ऐसा करने में काम्याब होते हैं तो शायद यह एक अच्छी पहले हो सकती आप अच्छा है कि आप वहां थे और बहुत सारी बातें फॉस्ट हैंड आप सुना रहे हैं बता रहे हैं और अपने विचार भी रख रहे हैं डॉक्टर मुजफर गजाली आपके पास आना चाहूंगा एक बयान AIMIM के प्रमुख असदुदीन OVC का बयान आया है और वैसा अगर हो तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है जो कहा है और वही बात प्रशाजी कह रही थी लेकिन दूसरी तरफ जो सवाल उठाये जा रहे हैं वह सवाल भी वाजिव हैं उन सवालों पर भी जबाब देना चाहिए और मोहन भागवत को खुद जबाब देना चाहि पर और बयान पर हम लोग चठचा विमर्श करते हैं उसके बाद में सितिया वही उत्पन होती हैं जो होती रही है लिंचिंग की घटनाएं होती रहती हैं और उसके अलावा समय समय पर अलग अलग चीजह हैं अलग reap अलग मुद्दे भर के आते हैं जिसमें कहीं नगीं सां को रखना यहां पर ज्यादा आसान होगा कह रहे हैं कि आरेसेस प्रमुख्य भागवत ने कहा कि लिंचिंग करने वाले हिंदुत्य विरोधी हैं इन अपराधियों को गाय और भैस में फर्क नहीं पता होगा लेकिन कटल करने के लिए जुनेर अखलाक पहलू रकबर अलिमु अखिर लेकिन सटीक बात कही है मैं इनकी बातों से इतिफाक रहा हूं और इसी के साथ डॉक्टर घजाली आपके पास आना चाहूंगा एक पत्रकार होने के नाते आप इनके बयान को देश की परिस्थितियों को और मोहन भागवत के समय समय पर आने वाले बयान को किस रू इसे समय में अलफसंख्यक ही क्यों नजर आते हैं जब लिंचिंग की बात आती है तो अलफसंख्यक ही क्यों नजर आते हैं और कई बार अलग अलग धंग से उसको तुसरे धंग से लिपा पोती भी होती रही है वैसी भी चीज़े आती रही है और यह जो ट्वीट है इनका इनका जो बयान है असदुद्दीन उवैसी का इसको आप यहां किस रूप में देखते हैं? लेकिए मुहान भागवत जी ने एक बात और बहुत इंपॉर्टन कही थी अपने वक्तवे में कि जो हिंदु मुस्लिम के दर्मियान सोहार्थ पूर्ण रिष्टे है उन रिष्टों को राजनीती से नुफसान पहुंसता है उन्होंने इस बात पर भी चर्चल की थी और असदुद्दीन उवैसी साब का जो बयान है उस बयान से पॉलराइजेशन को मदद मिलती है असदुद्दीन उवैसी के दो मिंबर जो पंचाय चुनों में जीत कर आए उन्होंने जिला अध्यक्ष को चुनने में मदद दी ये बात मीडिया में आ चुकी है तो यूपी के अलेक्शन के अगर पसमंदर में देखे तो असदुद्दीन उवैसी यूपी में अपने पैड जमाना चाते है यूपी में 100 सीटें इसी है जहां मुसल्मानों का वो परसेंट 25 परसेंट से ज्यादा है यानि 30 परसेंट के आसपास है उन 100 सीटों पर इनकी नदर है उन 100 सीटों पर ये अपने कैंडिडेट खड़े करेंगे और इसी से महां के नतीजे बदलने की उम्मीद है और बीजेपी को इन से बड़ी उम्मीद है एक तरफ जब असद दिन वैसी मुसल्मान मुसल्मान कहेंगे दूसरी तरफ योगी जी हिंदू खत्रे में हैं इसका नारा लगाएंगे तो फिर एलेक्शन मुद्दों पर लड़ा जाए वाला है नाम ना बताने की शर्ट पर बीजेपी के कुछ सोर्सित में मुझे बताया कि वहां पहले मरहले में भाजपा की छवी को अच्छा करने और उसके अच्छे कामों को बड़ावा देने और उनको पफलिसाई करने का काम किया जाएगा लेकिन जब इलेक्शन खरीबा जाएगा तो ये अपने उसी हिंदु के मुद्दे को सामने लाएंगे हिंदु मुस्लिम की बात को सामने लाएंगे राम मंदिर की बात आएगी काशी मदरा भी बाकी है ये नारा भी लग सकता है तो ये पूरा का पूरा जो बियानिया सैट करने की बात हो रही है वो इसी बुन्याद पर तयार हो रहा है भागवाजी ने बहुती सकरात्मत बाते कहीं है और उसका स्वागत भी होना चाहिए और उन बातों को लेकर के ये भी उमीद कनी चाहिए कि भागवाजी उन अपने तमाम जो संगड़न हैं जो उन से जुड़ेवे हैं और जहां तक पुशन जन जी ने एक बात कही वो बहुत इंपॉर्टन्ट है कि भारत की जो चबी बिगाड़ लाई है उसको सुधारने के लिए भी दरुवी है और ये भी मानना चाहिए कि बगएर हिंदोस्तान के जितने भी पक्षे जितने भी लोग यहां रहते हैं उनकी तरक्टी के बगएर हिंदोस्तान तरक्टी नहीं कर सकता जब तक सारे सेग्मेंट तहीं आगे नहीं आएंगे तब तक पूरा देश कैसे तरक्टी करेगा तो ये बात भी ध्यान में रखने चाहिए और इस शीज़ को ध्यान में रखते हुए सभी के अधिकारों को ख्याल रखने चाहिए किसी के अधिकारों का हनन ना हो लेकिन जो बात आप नहीं उठाई वो बहुत इंपॉर्डेंट है कि जब मोबिल इंचिंग होती है या इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं तो उसमें दलीत या मुसल्मानी क्यूं सामने होते हैं असल में जो कल महुन भागजी ने भी बात कही कि जो भी इस तरह की इश्यूद होते है उसके खिलाब खुद हिंदू बोलते है मुसल्मानों पर रत्याचार होता उसके खिलाब भी हिंदु बोलते हैं, जलीतों पर अत जारोधा, उसके खिलाब भी हिंदु बोलते हैं, तो स्माज बोलता है, लेकिन सवाल यह है कि उस पर आमल क्यों नहीं होता, उस पर जिन लोगों का अधिकार हैं, जिनको अडिविश्टेशन जिनके भpowered में हैं, वो उन सल्मान सच्चर कमिटी की रिपोर्ट के अगर रोश्ची में देखिए तो सबसे पीडित पक्षे हैं उनकी हालत दलितों से भी खराब है तो ऐसी कंडिशन में अगर कुछ उनके लिए श्पेशल किया जाए तो इसको तुष्टी करना नहीं कहना चाहिए मेरा ख्याल है कि कु समझने की जरुरत है और आने वाले समय में जब चुनाव है उस समय तो और भी पता नहीं क्या क्या होने वाला है और गंगा भी है यमुना भी है और उत्तर प्रदेश की राज़िती आप सब जानते हैं कैसी होती है और जहां अलग अलग बहुत सारे दल हैं जिसमें अगर और और उग्लियों पर गिने तो बीजे पी फिर समाजवादी पार्टी बसपा कॉण्डेस फिराम आदली पार्टी स्वेल्डी भारती समाज पार्टी अपना दल कई सारे अरे बहुत सारे दल चोटे और भी दल हैं उपना दल के बीच झाल